हलो इस्टुडेंट वेलकुम टुबेक माई यूटुब चैनल डिकलाइफ हर्स्टडी में आपका स्वागत है तो चलिए आज हम लोग तुवेल्थ क्लास का समास सास्तर का बिलकुल कोश्चन लेकर आए फैन जो की देख सकते हैं आने वाले एकजाम में बहुत ही रहेगी तो चलिए पहला नंबर कोश्चन में क्या कह रहा है देख सकते हैं पहला नंबर कोश्चन में कह रहा है कि समास सास्तर के जेनक अगश्ट काम्ट किस देश के निवासी थे तो देख सकते हैं कि समास सास्तर में अगश्ट काम्ट थे जो की फ्रांस के निवासी थे क नहां के फ्रांस के निवासी थे, ओप्सन नमपर यहां पे भी हो जाएगा, चलिए देख सकते हैं, दूसरा नमपर कोश्चन है कि भारतिये समाज पर उपनिवेस का कैसा प्रभाब देखा गया, तो भारतिये समाज में उपनिवेस का राष्टिये एकता, पुझी बाद अर् सी विशिस्ता हैं, तो यह धर्म की परधानता हो जाएगा, कर्म फल का विश्वास, आत्म, आत्मा एवं पुर्ण जनम पर विश्वास, इन में से सभी हो जाएगा, क्या हो जाएगा, इन में से सभी हो जाएगा, चलिए, यहां पर नेक्ष नमर कोश्चन देखेंगे, कि ह मांग की जाती है आर्स बिवा हो जाएगा देख सकते हैं फेंट एक जोड़ी बैल और गाय की मांग की जाती हैं देख सकते हैं यह हो जाएगा फेंट ब्रहमन बिवा हो जाएगा देख सकते हैं चार कॉप्स नंबर भी हो जाएगा फेंट ब्रहमन बिवा हो जाएगा उसे क्या कहते हैं तो उसे नातेदारी कहते हैं क्या कहते हैं उसे नातेदारी कहते हैं देख सकते हैं पांच का उप्शन नमबर यह हो जाएगा छठा नमबर कोश्चन है कि भरतिये समाज में देख सकते हैं जन धीकय का मुल कारण क्या है तो जन धीकय का मुल कारण है समाजि संस्क्रिती कारक हो जाएगा चलिए देख सकते हैं सत्मा नंबर कोश्चन है कि मौसी नातेदारी कि सरेनी के अंतरगत आता है तो मौसी नातेदारी आता है दितिये सरेनी के अंतरगत कि सरेनी के अंतरगत आता है देख सकते हैं दितिये सरेनी के अंतरगत आता है मौसी अठ्मा नमबर कोश्चन है कि प्राचीन भरतिय समाज कितने बर्गों में विभाजित हैं तो प्राचीन भरतिय समाज है जो कि चार भागों में विभाजित हैं कितना चार भागों में विभाजित हैं का option number B हो जाएगा 9 number question है कि निम्न में से कौन जातिवाद का दुस परिमान है तो जातिवाद के दुस परिमान हो जाएगा समाजिक समस्याओं में ब्रीधी समाजिक समस्याओं में ब्रीधी हो जाएगा जाति का दुस परिमान next नमर question है भरतिये समाज में उपनी बेश सासन के क्या कारण थे तो भरतिये समाज में उपनी बेश सासन के कारण थे देख सकते हैं option number D हो जागा छेत्रिये तनाव क्या हो जागा छेत्रिये तनाव हो जागा 10 का option number D हो जागा next number question है निमने में से कौन जाती नहीं है तो जाती निमने में से कौन जाती नहीं है तो यह हो जाएगा सुद्र देख सकते हैं सुद्र है जो कि यह एक जाती नहीं है सुद्र हो जाएगा इगारा का ओप्सन नमबर डी हो जाएगा बारा नमबर कुश्चन है कि संस्क्रीती करन की अवधारना किस ने दी तो स तेरा नमबर प्रश्ण है कि निम्न में से कौन समाजिक समस्या नहीं है तो आधुनिक की करन देख सकते हैं आधुनिक की करन हो जाएगा जो की समाजिक समस्या नहीं है चरी देख सकते हैं चोदा नमबर कोश्चन है निम्न में से कौन संपरदाईक का परिमान नहीं है तो पर बिश्वास क्या हो जाएगा प्रश्पर बिश्वास हो जाएगा चोड़ा का उप्सन नमबर ए हो जाएगा पंदरा नमबर कुश्चन है क्या संपरदाइक मानपता के लिए खत्रा है तो यह सहमत क्या हो जाएगा सहमत हो जाएगा पंदरा का उप्सन नमबर ए हो तो यह आलसी पन देख सकते हैं आलसी पन है फ्रेंड जो की भरष्टा चार का कारण नहीं है चलिए अठारा सत्रा नंबर कोश्चन है कि सर्वजनिक जीवन में भरष्टा चार किस दसात से सम्मंधित है तो सर्वजनिक जीवन में भरष्टा चार सम्मंधित है नैतिक पतन ग जन जाती नहीं है, जन जाती नहीं है, रविदास हो जाएगा, देख सकते हैं, रविदास है, जो कि यह जन जाती नहीं है, अठारा का उप्सन नमबर D हो जाएगा, उनिश नमबर कोश्चन है कि किसने कहा समाजिक संबंधों में होने वाले पडिवर्तन को समाजिक पडिवर गा नेक्स नमर कुश्चन है निमने में से कौन समाजिक परिवर्तन का सबरूप नहीं है निमने में से कौन है जो कि समाजिक परिवर्तन का सबरूप नहीं है तो यह हो जाएगा ओप्सन नमबर डी बेरोजगारी क्या हो जाएगा बेरोजगारी हो जाएगा ओप्सन नमबर के दुआरा किसके दुआरा अस्पेनर के दुआरा लिखा गया था सोसल चेंज पूजब्सटक चलिए देख सकते हैं कि आज कल बिध्यापन के परमुक्सरोत क्या हैं तो बिध्यापन के परमुक्सरोत है रेदियो इंटरनेट मोवाइल इन में से सभी हो जाएगा, विज्यापन के परमुक सरोथ इन में से सभी हो जाएगा, option number D हो जाएगा, next number question है, नगरीये को मापने का परमुक पैमाने क्या हैं, तो जनसंख्या घनतु, समाजिक गति सिल्ता, अधोगिक विकास इन में से सभी हो जाएगा, क्या हो जाएगा, इन में से सभी हैं, जोकि नगरी करण को मापने का प्रव्रमुक पैमाना है, ओप्सन नमबर D हो जाएगा, चलिए 24 नमबर कोश्चन है कि आधुन की करण का परिमान हैं, तो आधुन की करण का परिमान हैं, नए बर्गो का उदय साच्छरता में बिरिधी, लैकिक समानता, इ इन में से सभी हो जाएगा, 24 का उप्सन नमबर D हो जाएगा, पचीश नमबर कोश्चन है, देख सकते हैं, पचीश नमबर प्रश्चन है कि निम्न में से कौन एक भारती है, संस्क्रीती संरचना में पडिवर्तन लाने वाली परिकरिया नहीं है, तो यह हो जाएगा, लैक लैकी की करन, लैकी की करन हो जाएगा, उप्सन नमबर D हो जाएगा, चलिए देख सकते हैं, भारत में सबसे पहले छोटा अलप संख्या समूँ क्या है, तो भारत में सबसे पहले जो छोटा अलप संख्या समूँ था, वा जैन था, क्या हो जाएगा, जैन था, उप्सन नम है तो यह हो जाएगा देख सकते हैं रवीदास रवीदास है फें जो की अनुसूची चाहती नहीं है और अप्सन नमबर यहां पे 27 का भी हो जाएगा देख सकते हैं कि मुसलिम विवाह कितने परकार के होते हैं तो मुसलिम विवाह दो परकार के होते हैं कितने परकार के होते फ्रेंग मुस्लिम विवाह दो बरकार के होते हैं ठाइस को अप्शन नमबर ए हो जाएगा 29 नमबर कोश्चन है निमने में से कौन सा एक बर्ग नहीं है तो ब्रहमन हो जाएगा फ्रेंग ब्रह्मन है जो कि यह एक बर्ग नहीं है चलिए तीस नमबर कोश्चन है कि किस वर्स वाल सरम पर एक राष्टिये नीती बनाई गई थी किस वर्स वाल सरम पर एक राष्टिये नीती बनाई गई थी तो यह हो जागा ओप्सन नमबर यहां पर हो जागा ए देख सकते हैं उनीशोग सतासी में, कब बनाया गया था, उनीशोग सतासी में बनाया गया था, एक्ष नमर कोश्चन है कि मुसलमानों में निम्न में से कौन सा बिवा अस्थाई है, तो यह मुता बिवा हो जाएगा, कौन सा बिवा, मुता बिवा अस्थाई है, एक्तिस किस वर्ष पारित लाइनीयम किस वर्ष पारित था, तो यह हुआ था 1950 में, कभ वा था, 1975 में हुआ था, option number 32 का ये हो जाएगा, जैने 33 नंबर कोस्टिन है, अनुसूची जन जाती जातीयों का अनरक्षन, दिया जाता है उनकी तो देख सकते हैं अनुशूची जातियों का जो अरच्छन दिया जाता है वह निम्न अनुश्ठानिक देख सकते हैं जो प्रस्थीती के अधार पर दिया जाता है निम्न में से किन्हें किसी एक जाती को अनुशूची जाती घोंसित करने का अधिकार है जाती घोंसित करने का अधिकार हैं तो यह हो जागा अनुसूची जाती का आयुक्त को किसको अनुसूची जाती के आयुक्त को अप्सन नमबर बी हो जाएगा एक्ष नमबर कोश्चन है निम्न में से कौन सा कारक जाती विवस्था में पड़िवर्तन के लिए उत्तरदाई ह तो ये हो जाएगा अधाओगी करन, वैस्वी करन, नगरी करन इन में से सभी हो जाएगा, क्या हो जाएगा? इन में से सभी हो जाएगा, देख सकते हैं, 35 कौल और जाएगा. 36 नमर कोश्चन है असुर विवाह देख सकते हैं असुर विवाह विवाह का एक परकार है तो असुर विवाह है जो की जनजातियों में होता है किस में होता है असुर विवाह है जो की जनजातियों में होता है 36 कोशन नमर यह हो जाएगा 37 नमबर कोश्चन है किसने संस्क्रीती करण का प्रातसित समाजी करण का प्रकिरिया कहा है तो यह SC दूबे ने कहा है किसने कहा है फें SC दूबे ने कहा है ओप्सन नमबर यहां पे हो जाएगा B चलिए 38 नमबर किस वर्स संसद से 3 तलाग कानून पास हुआ किस वर्स 3 तलाग कानून 2018 में पासु हुआ था 39 नमबर कोश्चन है किस वर्स बिहार में पुर्न सराब बंदी कानून लागो हुआ पुर्न सराब बंदी कानून 2016 में लागो हुआ था हुआ था दो हजार सोला में पुर्ण सराब बंदी कानू लागो हुआ था देख सकते हैं जो नसाब बंदी कानू लागो हुआ था दो हजार सोला हो जाएगा नेक्स्ट परिवर्तन की कौन सी परकिरिया उधोग से सम्बंधित है तो परिवर्तन की कौन सी परकिरिया है जो उ आधुनी की करन हो जाएगा क्या हो जाएगा आधुनी की करन हो जाएगा देख सकते हैं चालिस को अप्शन नमबर सी हो जाएगा नेक्स नमर कोश्चन है भरतिये समाज के इतिहास के कितने कालों में विभाजित किया जाता है तो भरतिये इतिहास के कितने कालों में विभाज किया जाता है एक तालिस को अप्सन नमबर भी हो जाएगा नेक्स नमर कोश्चन है भी आलिस नमबर कि भारतिये हिंदु समाज में कितने आसरमों की चर्चा की गई है तो भारतिये हिंदु समाज में चार आसरमों की चर्चा की गई है कितना चार आसरमों की चर्चा की गई है next number question है कि कि वर्ष असोख महता कमिटी का गठन हुआ था कितने परकार है तो मुसलमानों में बिवाह बी छेदन जो परकार है वह दो परकार हो जैगा कितना दो परकार के बिवाह बी नेटन है, ओप्सिन नमबर क्या हाँ पे हो जागा A, एक्स नमबर क्योस्ट्चन है, अवल इंडिया हरजन सेवक संग की अस्थापना, 1932 में किसके द्वारा किया गया था? तो देख सकते हैं, अवल इंडिया हरजन सेवक संग की जो अस्थापना थी, वह भीमराब अम्वेद करके द्वारा किया गया था किसके द्वारा भीमराब अम्वेद करके द्वारा किया गया था 45 को अप्सन नमबर A हो जाएगा 46 नमबर कोश्चन है बाल विवाह रोकने के लिए सबसे पहले अधिनियम किस वर्स पास हुआ था तो बाल भी वाहर रोकने के लिए सबसे पहले अधिनियम पास हुआ था जो कि 1929 में हुआ था कब हुआ था 1929 में हुआ था नेक्ष नमर कोश्चन है कि भरतिये समास सास्त्रिये परसिद्ध के अधियच अभी कौन है तो एमेन कौर्ण हो जाएगा कौन हो जाएगा एमेन कौर्ण हो जाएगा नेक्ष नमर कोश्चन को देखेंगे देख सकते हैं नेक्ष नमर कोश्चन में क्या कह रहा है कि नीमन मेंसे कौन सा वर्न वेवस्था का परकार नहीं है तो कुश्वाहा हो जाएगा क्या हो जाएगा फैइन कुश्वाहा है जो कि वर्न वेवस्था का प्रकार नहीं है 50 का option number D हो जाएगा एक आवन नमबर प्रश्ण है एक ग्राम पंचायत में सदस्य की नियूतम संख्या क्या होती है तो सदस्य की नियूतम संख्या 8 होती है एक ग्राम पंचायत में सदस्य की संख्या 8 होती है कावन का उप्शन नमपर ए हो जाएगा बावन नमबर कोश्चन है बिहार में पंचायती राज अधिनियम 1993 में ग्राम पंचायत में कुल कितने कार्य का उलेख किया गया है तो ग्राम पंचायत में कार्य का उलेख 29 किया गया है कितना 29 किया गया है देख सकते हैं 52 का उप्शन पर ए हो जाएगा चलिए तिरपन नमबर कोश्चन है कि बिहार बेरोजगारी भत्ता योजना किस मंत्री ने आरंव किया तो बिहार में बेरोजगारी भत्ता जो आरंव किया था नितीज कुमार ने किस ने नितीज कुमार ने आरंव किया था बेरोजगारी भत्ता तिलपन को अप्शन नुबर ए हो जाएगा चोवन नमबर कोश्चन है कि धर्म के आत्मबाद का सिधान्त किसने परतिपादित किया तो यह किया था दुखीम ने किया था देख सकते हैं चोवन को अप्शन नमबर डी हो जाएगा चलिए पच्पन नमबर कोश्चन है देख सकते हैं कीर दिन तेख सकते हैं किस दिन अंतराश्टिय औसधी दूर उपयोग एवं अनईश्चिक विपार परति रोधख दिवस मनाया जाता है तो 26 जून को किस दिन 26 जून को मनाया जाता है 55 को अक्सान नबर यह हो जाएगा 56 नमबर कोश्चन है किसने कहा नगरिये एक जीवन पधती है तो यह रौस ने कहा था किसने कहा था रौस ने कहा था नगरिये एक जीवन पधती है किसने कहा था रौस ने कहा था चलिए देख सकते हैं 57 नमर किसने जाती प्रथा की उत्पती को परजातिये दृष्टी कोन को किया है तो जाती प्रथा के उत्पती को पर जाती ये द्रिष्टी कोन प्रस्तुत किया है रिजले ने किसने रिजले ने किया था देख सकते संतावन का उप्शन नमबर भी हो जाएगा निम्न में से किसने मध्ध पान का परिमान नहीं कहा जाता है तो अपराधों में कमी क्य चलिए देख सकते हैं यहाँ पे कि जनता दल सरकार सरपर्थम किस वर्स मध्य पान निसोद की नीती भारत में लागू किया था तो यह लागू किया था 1989 में कब लागू किया था 1989 में लागू किया था जनता दल सरकार में मध्य पान निसेद नीती देख सकते हैं 69 का उप्सन नमर C हो जाएगा साथ नमर कोश्चन है बिहार बेरोजगारी भत्ता कानून किस वर्स लागू हुआ था बिहार बेरोजगारी भत्ता कानून 2017 में लागू हुआ था कब हुआ था 2017 में लागू हुआ था सकते हैं साट का बारत के बीविध्यता में बीविध्यता का सुरूत नहीं है तो यह हो जागा राष्टिये प्रतिक क्या हो जागा फैर राष्टिये प्रतिक हो जागा पहला का option number C हो जाएगा next number question है कि किसने कहा भरतिय समाज में परिवर्तन को समझने के लिए इनकी परंपराओं का अध्यन अनिबार रहे हैं तो यह DP मुखर जी ने कहा था किसने कहा था DP मुखर जी ने कहा था दूसरा का option number B हो जाएगा तीसरा number question है कि निमन में से कौन सा भारत का राष्टी ये पच्छी है तो भारत का राष्टी ये पच्छी मोड हो जाएगा क्या हो जाएगा फरें मोड हो जाएगा तीन का option number C हो जाएगा next number question है मानव समाज जीवन समाज के किस अधार पर भीन है मानव समाज के जीवन समाज के किस अधार पर भीन है तो यह संस्कृति के अधार पर भीन है किस के अधार पर शंस्कृति के अधार पर भीन है चार का उप्शन नमबर यह हो जाएगा चलिए देख सकते पच्छमा नमबर कोश्चन है किसने कहा समाज सास्तर समाजिक समूहों का विज्ञान है किसने कहा था समाज सास्तर समाजिक समूहों का विज्ञान है तो यह सिमेल ने कहा था किसने कहा था सिमेल ने कहा था देख सकते हैं पाँच का अप्शन नमबर भी हो जाएगा नेक्स नमबर कोश्चन है आसरम बेवस्था का दूसरा अस्थर क्या है तो आसरम बेवस्था का दूसरा अस्थर ग्रिहस्त है क्या है आसरम बेवस्था का दूसरा अस्थर ग्रिहस्त है देख सकते हैं छे का उप्चन नमबर डी हो जाएगा साथ नमबर कोश्चन है अंग्रेजी सासन किन सताबदी से आरंब हुआ तो अंग्रेजी सासन हुआ अठर्मी सदी से आरंब हुआ था कब से अठर्मी सदी से अंग्रेजी सासन आरंब हुआ था साथ का अप्शन नमबर C हो जाएगा आठ नमबर कोश्चन है कि पच्मी करन की अबधारना सिरी निवास ने किन वर्स परतिपादित किया तो पच्मी करन की जो अबधारना थी सिरी निवास ने उनीशो बासट में परतिपादित किये थे कब किये थे उनीशो बासट में परतिपादित किये थे next नमर question है कि कौटले द्वारा लिखित पुस्तक का नाम क्या है तो कौटले के द्वारा लिखा गया पुस्तक का नाम अर्थ सास्त्र हो जाएगा क्या हो जाएगा अर्थ सास्त्र हो जाएगा देख सकते हैं option number D हो जाएगा चलिए देख सकते हैं नेक्ष नमर कोश्चन है कि निम्न में से सिंधु घाटी सभ्यता किस से जुड़ी हुई है तो सिंधु घाटी सभ्यता नगडिये सभ्यता से जुड़ी हुई है किस से नगडिये सभ्यता से जुड़ी हुई है दस का option number B हो जाएगा, चलिए देख सकते हैं, यहाँ पर 11 number question है, किसने कहा कि वाद परतिबाद तथा संबाद ही परिवर्तन का नियम है, किसने कहा था वाद परतिबाद तथा संबाद ही परिवर्तन का नियम है, तो यह सिरी निवास जी ने कहा था, किसने सिरी निवास जी न बिवाह का परकार्रे हो जाएगा योन संत्रुष्टी और संतानों के उत्पती बच्चों का लालल पालन इन में से सभी हो जाएगा क्या हो जाएगा इन में से सभी हो जाएगा बिवाह का परकार्रे पारा का option number D हो जाएगा फ्रांस में समास सास्त्र की नीब डालने का सरे किसको जाता है सहकष्टी क्या है तो सहकष्टी एक नातेदारी की रितिया है, यह एक नातेदारी की रितिया है, चौदा का उप्सन नमबर यह हो जाएगा, पंदरा नमबर कोश्चन है, निम्न में से कौन धर्म का तरकिक व्यक्ष्चा है, निम्न में से कौन धर्म की तरकिक व्यक्ष्चा है, तो यह संस्क् करन हो जाएगा क्या हो जाएगा संस्कृति करन हो जाएगा 15 का उप्शन यहां पे हो जाएगा 16 नमबर कोश्चन है कि निमन में से कौन नातेदारी का प्रकार नहीं है तो यह हो जाएगा समाजिक सुरच्छा नातेदारी का प्रकार नहीं है समाजिक सुरच्छा हो जाएगा सोला का उप्सन नमबर D हो जाएगा सतरा नमबर कोश्चन है घुरिये ने जाती की समस्याओं को कितने भागों में बाटा गया है तो घुरिये ने जाती के समस्याओं को दो भागों में बाटा है कितने भागों में? दो भागों में बाटा है चलिए अठारा नमबर question है कि सरहूल किस समुदाय का तEMA हार है तो सरहूल है जो कि आदिवासी का तEMA हार है किसका सरहूल है जो कि आदिवासी का तEMA हार है अठारा का option number C हो जाएगा उनीश नमबर कोश्चन है कि किस वर्स जमू एबम कासमीर राज्य को दो किंदर सासीत राज्यों में देख सकते हैं किंदर सासीत राज्यों में पांट दिया गया तो देख सकते हैं जमू एबम कासमीर को किंदर सासीत राज्यों में पांट दिया गया अप्सन नमबर भी हो जाएगा यानि देख सकते हैं option 2019 में कब बाटा गया दो हजार उनीश में next नमर question है कि student credit card योजना किस अस्तर्प की सिच्छा से सम्बंधित है student credit card योजना है जो कि उच्छा से सम्बंधित है किस से उच्छा से सम्बंधित है देख सकते है student credit card है जो कि मुझे सिच्छा से सम्बंधित है चलिए देख सकते हैं कि इस नमर question है निमन में से कौन जाती अती पिछ़़ा बर्ग के अंतरगत नहीं आता है आती पिछ़़ा बर्ग के अंतरगत नहीं आता है option number B हो जगा नो निया देख सकते हैं नो निया हो जाती है जो कि अती पिछ़़़ा बर्ग के अंदर नहीं आता है एक्ष नमर question है ग्राम नगर देख सकते हैं सत्यात्य की अवधारना किस ने दी थी तो रेफिल्ड ने दिया था किस ने रेड फिल्ड ने दिया था देख सकते हैं रेड फिल्ड हो जाएगा option number A हो जाएगा एक्ष नमर question है ग्राम पंचायत चुना में भाग लेने के लिए मतदाता की आयो कम से कम कितनी वर्स होनी चाहिए तो मतदाता की उम्र कम से कम 18 बरस होनी चाहिए कितना कम से कम 18 बरस होनी चाहिए ग्राम पंचायत में भाग लेने के लिए मतदाता का उम्र कम से कम ठाड़ा बरस होनी चाहिए निम्न में से कौन अधूनी की करण की विशेस्ता नहीं है तो परंपरा का महत्व हो जाएगा परंपरा का महत्व है जो कि अधूनी की करण की विशेस्ता नहीं है चलिए देख सकते हैं निम्न मेज से कौन विवाह सम्वंधित निशोद के नाम से जाना जाता है तो या देख सकते हैं विवाह के निशोद से जाना जाता है चलिए देख सकते हैं किस ने कहा धर्म अलाइंकिक सक्ती और विश्वास पर अधारित हैं जिसमें आत्मबाद का और मानवता बाद दोनों सामिल हैं तो हावेल ने कहा था किस ने कहा था हावेल ने कहा था 26 को अप्शन नुबर यहां पे सी हो जाएगा 27 नुबर कोश्चन है निम्न में से कौन अधोगी करन की विशेस्ता नहीं है तो तक्नीकी मसीन अधोगी करन की विशेस्ता नहीं है तक्नीकी मसीन हो जाएगा क्या हो जाएगा तक्नीकी मसीन ओप्शन नुबर बी हो जाएगा निम्न में से कौन मुसल्मानों को धार्मिक करतब्बे हैं तो देख सकते हैं कलमा पढ़ना और नवाज पढ़ना रोजा रखना इन में से सभी हैं जो की धार्मिक करतब्बे हैं सभी हैं जो की धार्मिक करतब्बे हैं नश्स नमर कोश्चन है निम्न में से कौन धार्म निर्पेची करन का आवस्च तथ नहीं है सामोहिक का सब्सद्ध हो जाएगा काट कर बनाया गया है चंजाती ये बहुले जारखंड को बिहार से काट कर बनाया गया किसे बिहार से काट कर बनाया गया है option number P हो जाएगा next number question है कि महिलाओं के लिए समान परिश्रमी अधिनियम किस वर्स पारित हुआ महिलाओं के लिए समान पडिश्रमी 1976 में पारित हुआ था कब हुआ था? 1976 में पारित हुआ था option number C हो जाएगा निम्न मेंसे कौन भारत में वैसवी करन का प्रवधान नहीं है option number B हो जाएगा महिला जागरुकता क्या हो जाएगा? महिला जागरुकता option number B हो जाएगा चलिए देख सकते हैं किस ने कहा समासास्त्र मानविये अंत संबंधों का सबरुक विज्ञान है तो यह सिमेल ने कहा था किस ने कहा था? सिमेल ने कहा था चलिए देख सकते हैं किस समासास्ति ने कहा समाज सास्त्र समानने और विशेश विज्ञान का समावय है तो यहाँ देख सकते हैं सोरोकिन ने कहा था किसने सोरोकिन ने कहा था चलिए देख सकते हैं यहाँ पर 35 नमबर कोश्चन है किस विशेख को समाज सास्त्र की जुरवा बहन कहा जाता है तो किस विषय को समाज सास्त्र की जुरुवा बहन कहा जाता है मनो विज्ञान हो जाएगा के उन विज्ञान मनो विज्ञान हो जाएगा option number B हो जाएगा चलिए देख सकते हैं निम्न में से कौन समाज का सास्त्री समाज सास्त्रिये का अर्थ है देख सकते हैं 36 option number C हो जाएगा 37 option number C हो जाएगा निम्न में से किसे अलिखित कानून कहते है तो जनरीती प्रथा और लोका चार इनमें से सभी को अलीखित प्रथा कहा जाता है Next number question है कि भारत में कितने परतिसत लोग सोसल मीटिया पर सक्रिए हैं next number question है कि बिहार में social media का कौन सा सबरूप सबसे ज़्यादा उप्योग में आता है तो सबसे ज़्यादा उप्योग Instagram देख सकते हैं Instagram बिहार में सबसे ज़्यादा अभी उप्योग में आ रहा है 46 का option number C हो जागा कare ग्र्ट को सकते हैं उन चालीश नच्पर met impe will एक तालीश नबर कॉस्चन है नीम्न दीम से कौन मेडिया का सब से परचलित परकार है तो नग्रिये जन संखिया का प्रतिषत अधीख- 극ा देख सकते हैं महराष्ट हो जाएगा जिसका नगरिये जनसंख्या सरवाधीक है 42 का अप्शन नमबर यहां पे भी हो जाएगा किस वर्स आकसवानी की अस्थापना हुई थी 1936 में आकसवानी की अस्थापना 1936 में हुआ था देख सकते हैं 44 नमबर कुस्चन है कि किस वर्स दुदर्सन पर सारण की सुरुआत हुआ था सुचना का अधिकार कानूं कग पास हुआ था यह 2005 में सूचना का अधिकार कानून 2005 में पास हुआ था नेक्स नमर कोश्चन है किस वर्स राष्टिये वल सार्मिक प्रोजेक्ट याचना आरंब की गई थी तो किस वर्स राष्टिये वल सार्मिक प्रोजेक्ट आरंबना देख सकते हैं प्रोजेक्ट योजना आरंभ की गई थी 1992 में बाल सारमिक प्रोजेक्ट 1992 में आरंभ हुआ था 46 का उप्शन नुबर C हो जागा चलिए देख सकते हैं नीमन में से कौन बिहार की अनुसूची चाती नहीं है रविदास प्रविदास हो जागा फ्रेंज जो कि अनुसूची चाती नहीं है नेक्स नमर कोश्चन है किसने कहा विवाह इस्तिरी और पुरुस परिवारिक जीवन का प्रवेश करने का एक संस्था है तो यह वोगार डेर्स ने कहा था किसने वोगार टेस ने कहा था प्रविदास नमर कोश्चन है कि राष्टिय अल्प संख्या योग के अध्यच कोन है तो सहन वाज हुसाइन राष्टिय अल्प संख्या का जो अध्यच है साहन वाज हुसाइन हो जाएगा पचास नमबर कोश्चन है कि बिहार समाज योजना परिसद के उप अध्यच कौन है तो विजिंदर परसाद यादव कौन हो जागा विजिंदर परसाद यादव हो जागा एक्ष नमबर कोश्चन है किसने कहा समाज समाजी को का संबंधों का जाल है तो यह मेकाईवर ने कहा तो चलिए फ्रेंड आज के लिए इतना है विडियो को लाइक सिर कर दे चैनल को सुब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ताकर पलपल की अपडेट यहां से आपको मिलती रहेगे तो चलिए आज के लिए इतना ही तब निये टेकेट बाथ